Hello student, welcome to Brar computer classes. आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारा G U I means graphical user interface. Graphical user interface को स्टडी करने से पहले आप लोगों को बता दें, स्टार्टिंग में जब हमारी विंडो आई थी कंप्यूटर के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम आया था, तो वो क्या था, कमांड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम था। यानी का मतलब था उसके अंदर माउस वगैरह का यूज़ नहीं था। उस टाइम जो भी काम करना होता था हमें किसके बेस पे करना होता था, कमांड के बेस पे। जैसे आज तो हम कहीं भी क्लिक करके कुछ भी खोल लेते थे हैं, लेकिन उस टाइम क्या होता था, कुछ भी काम करने के लिए हमें कोई स्पेशल कमांड याद करनी पड़ती थी, एक कमांड देनी पड़ती थी। तो जो वो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम था उस टाइम, उसको बोलते थे कमांड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम। लेकिन जैसे ही हमारी विंडो आई एक्सपी और सेवन, जैसे अभी एट, उसके बाद आई एट और टेन, तो ये विंडो कौन सी है, graphical user interface supported window है। तो ये हमारा GUI बोलते हैं इसको शॉर्टकट में। तो ये हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस होता क्या है, इसको स्टडी करेंगे, इसके एडवांटेज क्या है और ये क्यों लिया गया इसके अंदर, तो इसको स्टडी करते हैं हम। सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की। एक graphical user interface is pictorial representation of program. यहाँ लेकर क्या है, pictorial interface to a program या pictorial representation of a program बोल सकते हैं आप। A graphical user interface is a pictorial interface to a program. क्या होता है, किसी भी प्रोग्राम का पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन या पिक्टोरियल इंटरफेस को बोलते हैं हमें GUI. A good GUI can make program easier to use by the providing them with a consistent appearing and control like a push button, like box, slide menu and so forth. इसका कहने का मतलब क्या है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस अगर हमारा गुड है तो उसके अंदर क्या होगा, प्रोग्राम को इजी टू अंडरस्टैंड हो जाएगा। प्रोग्राम क्या करेगा, फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा, कंसिस्टेंट अपीयरिंग, उसकी किसी चीज़ की अपीयरेंस की, जैसे वो दिख रहा है कैसे है, उसके ऊपर कंट्रोल कैसे कर रहे हैं, उसके ऊपर पुश बटन के कौन कौन से है, उसके ऊपर लिस्ट बॉक्स कौन से है। जैसे हम स्टार वाले होते हैं जिसके अंदर हम डॉट लगा क्लिक करते हैं उसके अंदर डॉट होता है, फिर पुशअप मेनू होता है और पुश बटन होता है, जैसे ऊपर नीचे देखना क्या, स्लाइड होता है ऊपर नीचे करना, मेनू और क्या एंड सो फोर्थ और इस तरह की। For example when a mouse click occur on a push button, जब हम किसी पुश बटन के ऊपर माउस को क्लिक करते हैं, the GUI should indicate the action and describe the label of button. तो जैसे ही हम किसी पुश बटन के ऊपर क्लिक करते हैं माउस का, तो वो पुश बटन क्या करता है, एक स्पेशल एक्शन डिस्क्राइब करता है और स्पेशल एक्शन परफॉर्म करता है। अगर सिंपल वर्ड में बोलें ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है क्या? ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस कुछ नहीं है, एक प्रोग्राम का पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है क्विक एक्सेस के लिए। इससे क्या हो जाता है, हमें किसी भी प्रोग्राम को इजी टू एक्सेस होता है, इजी टू अंडरस्टैंड हो जाता है, इजी टू डिबग हो जाता है और उसकी अपीयरेंस बढ़िया हो जाती है और उसको कंट्रोल करना बढ़िया हो जाता है। और ग्राफिकल इंटरफेस के अंदर क्या होते हैं, बहुत सारे पुश बटन होते हैं, बहुत सारे लिस्ट बॉक्स होते हैं, बहुत सारी स्लाइड होती हैं और बहुत सारे मेनू होते हैं। तो इसको बोलते हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। ठीक है, तो ये हमारा क्या था, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की डेफिनेशन। उसके बाद आता है हमारा Window XP and Windows 7 graphical user interface कैसे हैं। Window XP and Windows 7 is a graphical user interface window बोल सकते हो। It has picture, इसके अंदर क्या होती है, पिक्चर होती है जिसको हम ग्राफिकल बोलते हैं। It has picture graphical that you use to communicate with computer. जो वो पिक्चर होती है, जो वो ग्राफ होते हैं, उसके थ्रू हम कंप्यूटर के साथ क्या कर सकते हैं, इंटरफेस कर सकते हैं, अट्रैक्शन कर सकते हैं। Window has multitasking capability. Window के अंदर क्या होती है, मल्टीटास्किंग कैपेबिलिटी होती है। मल्टीटास्किंग का मतलब क्या होता है, एक साथ कई काम करना। मल्टी का मतलब बहुत और टास्किंग का मतलब टास्क का मतलब काम। तो मल्टीटास्किंग कैपेबिलिटी का मतलब क्या होता है, एक साथ बहुत सारे काम करने की कैपेबिलिटी किसके अंदर होती है, विंडो के अंदर होती है। It has lot of GUI function as a in start menu, lot of GUI for. इसके अंदर क्या होते हैं, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के बहुत सारे फंक्शन होते हैं। जैसे स्टार्ट मेनू के अंदर आप लोगों ने देखा होगा प्ले गेम होता है विद माउस और कीबोर्ड, हम माउस के साथ या कीबोर्ड के साथ गेम खेल सकते हैं। It allow use to access video, और ग्राफिकल इंटरफेस क्या करता है, हमें वीडियो को एक्सेस करने का, यूज करने की पावर देता है, म्यूजिक को चलाने की पावर देता है और अदर डिफरेंट टाइप ऑफ, और बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ मेनू देता है, जिसके अंदर हम लॉग ऑफ कंप्यूटर कर सकते हैं, शट डाउन ऑफ कंप्यूटर कर सकते हैं, टास्क बार को देख सकते हैं, जी आई ऑफ आइकन। तो बहुत सारे इस तरह के क्या होते हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस होते हैं। जैसे हमारी कोई फाइल होगी, my file के नाम से कोई फाइल दे दिया, या my computer के नाम से, या इंटरनेट एक्सप्लोरर के नाम से, या मान लो एम एस ऑफिस के नाम से, एम एस वर्ड के नाम से, इस तरह से कुछ हमारे ग्राफिकल होते हैं, पिक्चर होती हैं जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ प्रोग्राम है। किसी प्रोग्राम का ग्राफिकल या कह लो पिक्चर रिप्रेजेंटेशन होता है, जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, कंप्यूटर के साथ इंटरेक्शन करते हैं। तो ये क्या है, एक्सपी और window as a graphical user interface. ठीक है, उसके बाद इसकी कुछ एडवांटेज है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस की। It is easy to operate है, user need to Smaller learning user graphically जैसे इजी टू ऑपरेट, कोई भी आसानी से विंडो को आजकल कोई भी आसानी से यूज कर सकता है। लेकिन जैसे वो हमारा जो पहले वाले प्रोग्राम थे, जैसे पहले वाले ऑपरेटिंग सिस्टम थे, वो क्या थे, विंडो बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम थे, जैसे डोस है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, तो उसको कोई भी बंदा सिंपली नहीं चला सकता था। उसको चलाने के लिए सबसे पहले हमें बहुत सारी कमांड सीखनी पड़ती थी। लेकिन आजकल अगर हमें कंप्यूटर आता नहीं है ना, फिर भी अगर कंप्यूटर को ऑन कर देंगे ना, हम कुछ ना कुछ क्लिक करते रहेंगे और कुछ ना कुछ खुलता रहेगा। ठीक है, किसी पे क्लिक कर दिया कुछ खुल गया, किसी पे क्लिक कर दिया कुछ कर दिया, मतलब इजी टू ऑपरेट। उस टाइम ऐसा नहीं था, अगर हमें कुछ खोलना होता था तो हमें एक पर्टिकुलर कमांड देनी होती थी। तो user need smaller learning user graphical graphical user interface को ऑपरेट करने के लिए यूजर को बहुत सारी कम नॉलेज की ज़रूरत है, बहुत सारे कम सीखने की ज़रूरत है, वो उसको आसानी से चला सकता है। Complex and multi step can easily solve. इसके अंदर क्या है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, जो कॉम्प्लिकेटेड है, और multi step can easily solve, और जो जिसके अंदर बहुत सारे स्टेप उनको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। कंपोनेंट क्या है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के, कुछ कंपोनेंट है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के, जैसे टेक्स्ट फील्ड है, टेक्स्ट होता है इसके अंदर, एडिट बॉक्स है, कुछ चीज़ किसी चीज़ को ऐड करना, कोई फ्रेम डालना हो, पुश बटन होते हैं, टोंगल बटन होते हैं, चेक बॉक्स होते हैं। जैसे चेक बॉक्स आपने देखा होगा एक सर्कल के अंदर, जैसे क्लिक करोगे बिंदी का निशान आ जाएगा। रेडियो बटन है, रेडियो की तरह बटन होते हैं, जैसे आगे निकालना पीछे निकालना, प्रीवियस नेक्स्ट होता है ना, और स्लाइड होते हैं। तो ये क्या होते हैं, इसके कुछ कंपोनेंट है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के। तो ये हमारा क्या था, graphical user interface. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for watching Brar computer classes.